बच्चेयों तो अड़ा सारें दा अज दे पाठ नाइट्रोजन चक्रविच स्वागत है साड़ी पहली क्लास फिच असी हवा दे संकट गांबारे चर्चा की तीसी इस तो पहला कि असी अगे वदी है असी हुन तक जो कुछ कर चुके हाँ उसनों याद कर दे हाँ हवा कई गैसा दा मिश्रन हुन दी है वायू मंडल दियां परता वायू मंडल दबाओ ते इसदा माप ते हवा दे संगटक की तुसी जान दे हो की नाइट्रोजन चक्कर मनुखा ली क्यों जुरूरी है इस करके महत पूरण है क्योंकि मनुखनों जियून लई नाइट्रोजन दी बहुत लोड़ूं दी है नाइट्रोजन प्रोटीन दा सब तो महत पूरण तत है अते नाल ही ए डीने ते आरने अते प्रोटीन्स दा महत पूरण है साहन अज असी नाइट्रोजन चक्कर नूँ याद करांगे इस तो पहला साड़ा सिख्यक विशेया नू जानना बहुत जरूरी है इस विशे तो बाद विद्यार्थी ए सब नू जानन योग होनगे नाइट्रोजन चक्कर दा बनना नाइट्रोजन चक्कर नू समझना मिट्टी विच नाइट्रोजन दे स्रोत वायूमंडली नाइट्रोजन फिक्सेशन बारे पूरी जानकारी नाइट्रोजन किस तरह मिट्टी विच प्रवेश कर दी है उसनु समझना जैविक नाइट्रोजन फिक्सेशन बारे जानकारी एह वी दसना कि नाइट्रोजन किस तरह मिट्टी विच वापस प्रवेश कर दी है एह दसना कि किस तरह नाइट्रोजन वायू मंडल विच वापस आउंदी है? नाइट्रोजन कार्बन वांग इकतात है, हर जीवनों नाइट्रोजन दी लोड है, वायू मंडल विच नाइट्रोजन गैस दा बहुत वड़ा पंडार है पर जन्तू वते द्रक्त इसनों सिद्धे तोरते इस्तेमाल नहीं कर दे इस्तेमाल योग बनन लई इस दा स्थिरी करन जरूरी है इस तों बाद इस जीवा दे माधियमतों ही शुरू होके एको सिस्टम विच ले आउंदा जानदा है सब तो पहला नाइट्रोजन दे महत्त पूरन स्रोता तो शुरू करना होवेगा वायू मंडल विच नाइट्रोजन सब तो वद मात्रा विच पाई जान दी है नाइट्रोजन दे दुजे स्रोत नाइट्रेट्स से रूप विच मिट्टी दे अंदर हुन दे हन वायू मंडल दी नाइट्रोजन तद तक इस्तेमाल नहीं होवेगी जट तक पोधे मिट्टी विच नाइट्रेट्स नो इस्तेमाल नहीं कर दे बैक्ठीरिया काई अते रोशनी विच नाइट्रोजन पूरी तरा नाइट्रेट योगिकां विच बदल जान्दी है ताही ए पोधेयां द्वारा इस्तेमाल योग हो जान्दी है नाइट्रोजन वायू मंडल तो लई जान्दी है जदों नाइट्रोजन स्थिरी करन पौतिक परिक्रिया द्वारा हुन्दी है ता इसनों फिजिकल फिक्सेशन केहा जान्दा है उदाहरनले बिजली कडकनते वायू मंडल विच नाइट्रोजन आते ओक्सीजन मिलके ओक्साइड बनाँदे हन नाइट्रोजन डाई अक्साइड मीदे पाणी नाल तरती उपर आ के नाइट्रिक एसड बनाँदे हन एह नाइट्रिक एसेड पूमी विच किसे निश्चित खनिजनाल क्रिया कारके नाइट्रेट्स बनाँ देहन की चान पता है किस तरह नाइट्रोजन मिट्टे विच जान दी है हवा विच मुक्त नाइट्रोजन जद नाइट्रेट विच बदल दी है ता इस बदलाओ नू नाइट्रोजन स्थिरी करन क्या जानदा है पोदे मिट्टी विच माजूद नाइट्रोजन दे महत्य पूरण खपतकार हन ये इस योग हुन दे हन कि ये नाइट्रेट्स नो अपनी जड़ राईं लें दे हन जैविक कंपाउंड विच कार्बन अनु हुन दे हन ये कंपाउंड प्रोटीम, इंजाइम अते नुकलिक एसिड हो सक दे हन कुल मिला के किस तरह नाइट्रोजन पोदे अते जन्तुआं दे स्रीड विच परवेश कर दी है मिट्टी विच नाइट्रेट्स पोदेयां द्वारा खनेज नमक दे रूपतों खिच लई जान दी है पोदे आ जैविक प्रोटीन नो जैविक प्रोटीन विच बदलदा है जदों जन्तु पोदे खान दे हन ता उनना दे स्रीर विच ए प्रोटीन प्रवेश कर दे हन बायलॉजिकल नाइट्रोजन स्थिरिक करन सुखम जीमा द्वारा कीता जानदा है उधारन वजो राईजोबियम एक नाइट्रोजन स्थिरिक करन बैक्टीरिया है जो की फलिदार पौदे आदिया जड़ां विच मजूद हुनदा है जो नाइट्रोजन नू मिट्टे विच स्थिर कार दिन्दा है एहे नाइट्रोजन नू नाइट्रेट्स विच बदल्दा है एह नाइट्रेट्स प्रोटीन बना उनले महत्वपूर्ण हन अजेटो बेक्टर अते क्लोस्ट्रीडियम मुक्त रूप विच रहन वाले नाइट्रोजन बेक्टीरिया हन नाइट्रोजन अमोनिया विच बदल जान्दी है नाइट्राइट बेक्टीरिया अमोनिया नू नाइट्राइट विच बदलता है ए नाइट्राइट फिर नाइट्रेट बैक्टीरिया द्वारा नाइट्रेट विच बदलदा है नाइट्रोजन किस तरह मिट्टी विच वापस आऊंदी है जदों पोदे नाइट्रोजन दा रूप बदल देंदे हान ता ए अनु मिट्टी विच वापस आजान दे हान जा पोदेंदे रूप विच जन्टू द्वारा ग्रहन कर ले जान दे हान शाकाहारी जन्टू पोदे खान दे हान अते अमीनो एसिड नूँ ग्रेहन करके नमे प्रोटीन विच बदल देहन। सरवहारी जनतु, पोदे अते जनतु दोमे खान देहन। इसदे नाली ओर नाइट्रोजन नुँ ग्रेहन कर देहन। नाइट्रोजन अनू पोदयां ते मरे हुए जन्तुआं दे अवशेशां दे रूप विच मिट्टी विच वापस आजान दे हन। इस तरह ए चक्र चलदा रहनदा है। जदों पोदय अते जन्तुआ मर जान दे हन। ता उन्हा दा स्रीर डीकंपोज हुँदा है। पाव अभगटित हुँदा है। अते माइक्रो और्गिनिजम जिवें अमोनिफाइंग बेक्टीरिया, नाइट्रोसो मोनास अते नाइट्रोसो कोकस। प्रोटीन नू रसाइनिक रूप विच बदल दे हन। मनुखा अते जानवरा विच कोज प्रोटीन अमोनिया अते कार्बन डायकसाइड विच तुट दे हन। जो की यूरिया बनान दे हन। अते ए मूतर दे रूप विच निकल दे हन। इनना दे मलनू फिर माइक्रो और्गिनिजम अजैविक नाइट्रेट्स विच बदल दे ह डीकम्पोजीशन बेक्टीरिया नाइट्रोजन नू मृत पौद्या अते जन्तुआ राही मिट्टी विच वापस ल्याउंदे हन। अते प्रोटीन्स नू अमोनिया विच बदल दी है। यूरिया जन्तुआ दे मल मूतरतों अमोनिया विच बदल दा है। मिट्टीनू नाइट्रोजन परपूर बनाओं लई इस विच अमोनिया अमोनियम अते नाइट्रेट फर्टिलाइजर मिलाए जान्दे हन। एह नाइट्रेट्स पौध्या द्वारा प्रोटीन बनाओं वास्ते इस्तेमाल किते जान्दे हन। इस तरह स्थिर नाइट्रोजन जन्तुआ द्वारा इस्तेमाल हुन्दी है। नाइट्रोजन किस तरह वायूमंडलित प्रवेश कर दी है। कुछ बैक्टीरिया मिट्टी विच पाए जान्दे हन। इना नो डी नाइट्रिफाइंग बैक्टीरिया क्या जान्दा है। ए मिट्टी दी नाइट्रेट नू मुक्त नाइट्रोजन विच बदल दे हन। इसनू होर समजन वास्ते एक चल्चित्र वेख दे हां। नाइट्रोजन दा वापस वायूमंडल विच जाना। डी नाइट्रिफाइंग बैक्टीरिया, फ्री नाइट्रोजन ते अमोन्या नू वायूमंडल विच वापस छड़ दा है। वडियां वडियां फैक्ट्रियां अते मोटर वहन वी NO अते NO2 वायो मंदल विच छट देहन ज्वाला मुखी वी फटन नाल वायो मंदल विच नाइट्रोजन दे अक्साइड छट देहन आओ नाइट्रोजन चक्र नू दुबारा वेखिये हर जी जन्तुआ नू नाइट्रोजन दी लोड प्रोटीन अते नूकलिक एसिड दे रूप विच हुंदी है हवा जिस विच 89 प्रतिशत नाइट्रोजन गैस है अते ए नाइट्रोजन दा बहुत वड़ा स्रोत है सजीव इस नाइट्रोजन नू सिद्धे ग्रैन नहीं कर दे पर कुछ जन्तु नाइट्रोजन निमन रूप विच जमा करके रख दे हन नाइट्रेट आइन अमोनिया यूरिया जन्तु पोदे आतों ता उन्ना जन्तु आतों जो पोदे खान दे हन उन्ना तो नाइट्रोजन कंपाउंड लेंदे हन नाइट्रोजन चक्र चार चर्ना मिच हो के गुजरदा है नाइट्रोजन फिक्सेशन दूसरा अपघटन तीसरा नाइट्रिफिकेशन चोथा दे नाइट्रिफिकेशन नाइट्रोजन दा तत एंड टू है जो की अक्रियाशील है नाइट्रोजन दे तत तानों एटम्स विच तोड़न लेही बहुत शक्ती दी लोड हूंदी है तांकि एहोर एटम्स नाल जुड सकन नाइट्रोजन फिक्सेशन वास्ते तिन तरादियाँ पर क्रियावा जरूरी हान वायू मंडल विच बिजली कडकन नाल फिक्सेशन दूसरा जैविक फिक्सेशन ते तीसरा है उद्योगिक फिक्सेशन वायू मंडल विच बिजली कडकन नाल नाइट्रोजन अते आक्सीजन दी किरिया नाल नाइट्रोजन अक्साइड बन दी है ए सब मी विच नाइट्रेट्स बनाके तर्थी विच जान दे हान विच योगिक फिक्सेशन ए इस तरह होंदा है कि बहुत दबाव विच छेसो डिग्री सेल्सियस ताक्मान अते केटलिस्ट दे इस्तेमाल नाल वायो मंडली नाइट्रोजन अते हाइड्रोजन मिलके अमोनिया बनाऊंदे हां अमोनिया दा फर्टिलाइजर दे रूप विच असी सिद्धा इस्तेमाल कर दे हां जयदा तर अमोनिया नू यूरिया अते अमोनिया नाइट्रेट दे रूब विच बदलया जानदा है अजैविक नाइटरोजन फिकसेशन इस विच बिजली कडकन द्वारा वायु मंदल नाइटरोजन नाइट्रेट्स विच बदल दी है अते इंडस्ट्रेलाईजेशन नाल नाइट्रेट्स नू अमोनिया विच बदल्या जान्दा है जैविक नाइट्रोजन फिक्सेशन जदो नाइट्रेट फिक्सेशन नाइट्रिफाइंग बेक्टीरिया द्वारा हुन्दा है ता इस नू जैविक नाइट्रोजन स्थिरी करण कहन देहन डी नाइट्रिफाइंग बेक्टीरिया नाइट्रोजन नू मुक्त अवस्था विच वायू मंडल विच वापस छटदा है इस तो बाद असी माइक्रो ओर्गैनिजम अते उस दी नाइट्रोजन चक्कर विच पागिदारी वेख देहां माइक्रो ओर्गैनिजम नाइट्रोजन चक्कर विच रोल राइजोबियम बेक्टीरिया नाइट्रोजन फिक्सेशन Azetobacter अते Clostridium, nitrogen fixation Kai, जिद्धा Nostock, पाणी विच nitrogen fixation Ammonifying bacteria, protein नू Ammonia विच बदलदा है Nitrosomonas, Ammonia नू Nitrite विच बदलदा है Nitrosococcus, एह Nitrite नू Nitrates विच बदलदा है Denitrifying bacteria, एह Nitrate नू मुक्त Nitrogen विच बदलदा है जल जीवशाला, जा एक्वेरियम विच nitrogen चक्कर दे पड़ा आओ, असी जल जीवशाला, जा एक्वेरियम विच nitrogen चकर दे पड़ा वेख दे हा Nitrogen cycle दे तिन पड़ा हन हर इकदी आपनी जुनोती है मुडला पड़ा एक्वेरियम विच ट्रोपिकल मच्चियांदा व्यर्थ अते ना खादे पोजन नाल पाणी विच अमोनिया पैदा हुन्दा है मच्चियांदा मल मूतर अते कोई भी आणखादा पोजन बहुत छेती आयोनाइजड जा अनायोनाइजड अमोनिया विच बदल जान्दा है आयोनाइजड रूप अमोनिया NH4 है जे इसदा pH 7 तो कट है ता एह मच्चियाली तेजाबी जा विचेला नहीं है अनायोनाइजड रूप अमोनिया NH3 है जे pH स्केल 7 जा ज्यादा है ता एह मच्चियाली विचेला है अनायोनाइजड अमोनिया NH3 दे कोईवी मात्रा खतरनाक है बेशक किसे वेले इसदा पदर 2 ppm है ता मच्चियानू बहुत खतरा है अमोनिया आम तोरते जल वाटिका विच मच्चिया पाउंड तो तीसरे दिन बाद वदना शुरू हो जान्दा है दूसरा पड़ाव जे तो हाडेकोल प्रियोग किट है ततुसी पहले जा दूसरे हफ्ते दे अंत ते नाइट्राइट पदर दे वादेनू वेख सकते हो तीसरा पड़ाव इस चकर दे आखरी पड़ा ते जिवानू नाइट्रो बेक्टर विक्सित हुन दे हन अते ओ विशहले नाइट्राइट्स नू नाइट्रेट विच बदल दे हन जो मचियां लेई अमोनिया जा नाइट्राइट जिनने नुकसान दायक नहीं पर नाइट्रेट दी जादा मात्रा नुकसान दायक है इसलिए, एक्वेरियम विच नाइट्रेट काट करन लेई, जा नाइट्रेट तो छुटकारा पाउन लेई, सरल तरीका है एक्वेरियम दा पाणी बदलना इक वार एक्वेरियम बनाऊं तो बाद नाइट्रेट दी मात्रा नू लगातार नियंत्रण विच रखन लई टैंक दा पाणी बदलना चाहिदा है पाणी बदलना जरूरी है टेंक विच पाणी बदलन तो इलावा नाइट्रेट नू नियंतर्ण करंदे होर वी तरीके हन ताजय पाणी दे टेंक विच जलिये पौदे नाइट्रेट नू वर्त लेंदे हन नमकीन पाणी दे टेंक विच चटान अते रेत दी मोटी परत हो नाल एनरोबिक खेतर बन दे हन जिस विच दी नाइट्रिफाइंग बेक्टीरिया नाइट्रेट नू नुकसान रहित नाइट्रोजन गैस विच बदल दे हन जो टेंक दी पाणी दी सत्य तो निकल जान दी है विद्यार्थियों होन तुसी जान गए हो की की हुंदा है जां की वापर रेहा है हुंद सत्य तुहानू की करना चाहिदा है आपनी मच्यानू बचाउन ले नाइट्रोजन चक्कर नू ठीक रखन लेई सरल तरीका है पाणी दी परख करनी अते पाणी नू बदलना नाइट्रोजन जन्तुआ लेई अते पोदया लेई एक महत्वपूरन तत है क्योंकि ए प्रोटीन बनान दे हन जो साड़े जीवन लेई उप्योगी हन नाइट्रोजन दा एक बहुत वड़ा स्रोत वायू मंडली नाइट्रोजन है पर नाहीं पोदय ते नाहीं जन्तु इसनों वायू मंडल तो सिद्धे रूपिच नहीं लेई सकदे इस तरह इस चकर नूँ जो वायू मंदली नाइट्रोजन नूँ कमपाउंड पावयोगिक बनानादा है जो कि पोधियां अते जंतुआं द्वारा इस्तेमाल तो बाद इस नूँ दुबारा वायू मंदल इज वापस पे जन नूँ नाइट्रोजन चकर क्या जानादा है नाइट्रोजन चकर दे कारण ही वायू मंदल विच नाइट्रोजन दा सही अनपाथ बन्या होया है होन असी इस विशेद अखीर विच हां इत्थे त्वाडे वास्ते एक टेस्ट दित्ता जा रहे है इस नाल एपता लग सकेगा तो अनू किन्ना कु समझ आया है ते ए दे लई सवाल हन पहला सवाल है नाइट्रोजन की है कि पोदे अते जन्तू इसनू सिद्धे तोरते इस्तेमाल कर सकदे हन ठीक इस दा उत्तर नाइट्रोजन एक तत है इसनू सिद्धे तोरते इस्तेमाल नहीं किता जा सकदा अगला स्वाल है नाइट्रोजन कित्थे मिल दी है नाइट्रोजन गैस साड़े वायू मंडल विच मजूद हुन दी है अगला स्वाल है वायू मंडल विच नाइट्रोजन दी किन्नी मात्रा है ठीक इस दा ज्वाब है 89 प्रतीशाद अगला स्वाल है नाइट्रोजन भोतिक रूप विछ किस तरह जुड़दी है हाँ इस दा उत्तर ए रोश्णी अते बिजली दे कडकन नाल जुड़दी है अगला स्वाल है बिजली दे कडकन वेले की हुंदा है वायू मंदली नाइट्रोजन अते ऑक्सीजन मिलके नाइट्रोजन डायोकसाइड बनान दे हन अगला स्वाल है नाइट्रोजन तो नाइट्रिक एसिड किस्तना बनाया जान्दा है ठीक इस दा उत्तर है नाइट्रोजन डायोकसाइड मी दे पानी विच बिलके नाइट्रिक एसिड बनान दा है अगला स्वाल है जैविक नाइट्रोजन फिक्सेशन की है ठीक इस दा उत्तर है जदो नाइट्रोजन फिक्सेशन सूखम जीवां द्वारा किती जान्दी है ता इसनो जैविक नाइट्रोजन स्थिरी करन क्या जान्दा है हां अगला सवाल है नाइट्रोजन फिक्सिंग करन वाले बैक्टीरिया दा की ना है इस दा उत्तर है राइजोबियम अगला सवाल है नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया कित्थे हुन दे हन ठीक इस दा उत्तर है फलीदार पोदियां दियां जणाद विच ए बैक्टीरिया हुन दे हन अगला सवाल है नाइट्रोजन फिक्सिंग विच राइजोबियम दा की काम है ठीक राइजोबियम नाइट्रोजन नू नाइट्रेट्स विच बदलता है अगला सवाल है नाइट्रेट्स दा की रोल हुन दा है ठीक नाइट्रेट्स प्रोटीन सिंथेसिस लई ज़रूरी हुन दे हन अगला सवाल है किसे मुक्त नाइट्रोजन नू स्थिर करन वे ले बेक्टीरिया दना दसो ठीक इस दा उक्तर है अगला सवाल कोई भी योगिक दसो जिनना मिच नाइट्रोजन हुन दी है हां अमोनियां अमोनियां अते नाइट्रेट फर्टिलाइजर्स मैननू आसे कि इस पार्ट नू सम्जन तो बाद तुसी इमत्यान विच चंगे नंबर लवोगे मैं सोचदा कि तानू सार्यानू मजाया होएगा तो अड़े इस क्लास विच त्यान नाल पढ़न लई बहुत बहुत तनवाद